मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को लोक भवन में आयोजित कार्यक्रम के दौरान 1334 अवर अभियंताओं, संगणक एवं फोरमैन को नियुक्ति पत्र वितरित किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विपक्ष पर करारा प्रहार किया। अपनी सरकार की उपलब्धियाँ गिनाई और अखिलेश यादव के बुलडोजर वाले बयान पर पलटवार भी किया।
श्री मृदुल शर्मा
उन्होंने कहा कि वे लोग ही बुलडोजर चला सकते हैं जो पूरी ईमानदारी से प्रदेश की सेवा करना चाहते हैं, दिल के साफ हैं।
बुलडोजर पे हर एक व्यक्ति के हाथ नहीं फिट हो सकते। इसके लिए दिल और दिमाग दोनों चाहिए, दिल और दिमाग दोनों चाहिए। बुलडोजर जैसी क्षमता और दृढ़ प्रतिज्ञा जिसमें हो वही बुलडोजर चला सकता है। दंगाइयों के सामने नाक रगड़ने वाले लोग बुलडोजर के सामने वैसे पस्त हो जाएँगे।
युवाओं को नियुक्ति पत्र देने के बाद अपने संबोधन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि नियुक्ति पत्र देते समय युवाओं से उनका जनपद पूछ रहा था।
और इसके बाद औद्योगिक विकास विभाग एवं विदेश व्यापार विभाग
कोई बिजनौर का तो कोई गाजीपुर, कोई और जिले का, मतलब सभी क्षेत्र के युवाओं को नौकरी दी गई।
और लोक निर्माण के बाद नमामि गंगे एवं ग्रामीण जलापूर्ति विभाग।
इसमें कोई भी भेदभाव नहीं हुआ। आरक्षण का पालन करते हुए केवल प्रतिभावान युवाओं को नौकरी मिली है।
सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि
एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं। हमें लक्ष्य करीब दिख रहा है। पिछले सात साल पहले यह संभव नहीं था। आज यूपी ग्रोथ इंजन बना है। पहले सातवें नंबर की अर्थव्यवस्था थी, आज यूपी देश में दूसरी अर्थव्यवस्था है। डबल इंजन की सरकार प्रदेश की खुशहाली के लिए काम कर रही है।
श्री मृदुल शर्मा
आज टीपू सुल्तान बनने चले हैं। मुंगेरी लाल का सपना देखना इनकी आदत है। जब जनता ने इन्हें मौका दिया था तो इन लोगों ने युवाओं के सामने पहचान का संकट खड़ा किया था, व्यापारियों के सामने संकट खड़ा किया।
और इसके बाद औद्योगिक विकास विभाग एवं विदेश व्यापार विभाग
आज किसी भी जिले का है, वह नियुक्ति पत्र हासिल करने की क्षमता रखता है।
और लोक निर्माण के बाद नमामि गंगे एवं ग्रामीण जलापूर्ति विभाग।
पहले ऐसा नहीं था, कुछ जिलों को ही मौका मिलता था। सीएम योगी ने कहा कि जो लोग आपके रास्ते का बैरियर बनेंगे, उनसे निपटने के लिए हम लोग हैं।
सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि
विपक्ष पर हमला बोलते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि पहले जाति को लड़ाया, फिर मजहबों को लड़ाने का काम किया। प्रदेश को दंगों की आग में झोंक दिया था। ऐसे प्रदेश में भला कोई निवेश क्यों करना चाहेगा? आज वे लोग ही एक बार फिर जनता को भ्रम में डालकर सत्ता में आना चाहते हैं। बुलडोजर का विरोध करते हैं।
श्री मृदुल शर्मा
सीएम योगी ने कहा कि बुलडोजर वही लोग चला सकते हैं जिनके दिल साफ हैं, प्रदेश का भला चाहते हैं। कानून व्यवस्था ठीक होने से आज यूपी में 40 लाख करोड़ का निवेश हुआ।
और इसके बाद औद्योगिक विकास विभाग एवं विदेश व्यापार विभाग।
हमारे परंपरागत उद्योग बंद पड़ रहे थे।
आज ओडीओपी के माध्यम से हर जिले का उत्पाद दुनिया में पहुँच रहा है।
और लोक निर्माण के बाद नमामि गंगे एवं ग्रामीण जल आपूर्ति विभाग।
अपनी नई पहचान बना रहे हैं। पहले की सरकार में प्रदेश के पास पैसा नहीं था।
ये सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि
आज एक करोड़ परिवार ऐसे हैं जिन्हें डबल इंजन की सरकार पेंशन दे रही है। कन्याओं का विवाह किया जा रहा है। आज प्रदेश के पास पैसा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहली बार पंचायती राज विभाग में किसी राजभर की नियुक्ति हुई है। इन्हें पहले नौकरी क्यों नहीं मिली? यह इसलिए नहीं हो पाया था क्योंकि चाचा भतीजा वसूली पर निकल पड़ते थे।
श्री मृदुल शर्मा।
मुख्यमंत्री ने कहा कि इनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता है। जिस विभाग में आप काम कर रहे हैं, उसे नंबर एक बनाना है। इसी से यूपी नंबर एक बनेगा।
और इसके बाद औद्योगिक विकास, विद्युत एवं विदेश व्यापार विभाग
प्रधानमंत्री मोदी का भारत को शक्तिशाली बनाने का अपना पूरा होगा। आखिर कौन नागरिक नहीं चाहेगा कि भारत विकसित देश बने?
और लोक निर्माण के बाद नमामि गंगे एवं ग्रामीण जल आपूर्ति विभाग।
उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि पहले की सरकारों में बिना रिश्वत के नौकरी नहीं मिलती थी। पेपर लीक का पूर्ववर्ती सरकारों द्वारा खड़ा किया गया गैंग था।
ये सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि
उसमें ऐसे लोगों को नौकरी मिल जाती थी जिनको नहीं मिलनी चाहिए। योगी जी के नेतृत्व में पारदर्शी तरीके से भर्ती हो रही है। एक रुपया भी घूस नहीं देना पड़ता है। अभी हाल में ही पुलिस भर्ती परीक्षा संपन्न हुई है। नकल माफिया थर थर कांप रहे थे। अब सबने देखा होगा। आज आप सब सरकारी सेवा में आ रहे हो।
श्री मृदुल शर्मा।
पूरी शिद्दत से नौकरी करनी चाहिए। आपको बिना रिश्वत के नौकरी मिली है। इसकी चर्चा आपको ही करनी है।
और इसके बाद औद्योगिक विकास, विद्युत एवं विदेश व्यापार विभाग
केशव ने नवचयनित अभ्यर्थियों को उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएँ दी। जिस प्रकार से आपके पारदर्शी तरीके से नौकरी मिली है, उसी प्रकार आप लोग अपनी सेवा दें।
और लोक निर्माण के बाद नमामि गंगे एवं ग्रामीण जल आपूर्ति विभाग।
आपके सेवा काल के आखिरी समय तक भारत विकसित भारत बन जाएगा। भारत दुनिया का नेतृत्व कर रहा होगा।
ये सिर्फ एक कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि
अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सभी अधिकारियों को बधाई देता हूँ इस भर्ती प्रक्रिया को पूरा करने के लिए। इस मौके पर जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह, पंचायती राज मंत्री ओम प्रकाश राजभर, लोक निर्माण विभाग के राज्य मंत्री ब्रिजेश सिंह, राज्य मंत्री बलदेव सिंह औलख, राकेश राठौर गुरु, विजय लक्ष्मी गौतम, मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह समेत अन्य लोग मौजूद रहे।
श्री मृदुल।